इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं और अगर आप इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जो PDF है वो डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप O2IASAcademy app को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे आपको इसका PDF मिल जाएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड कर देता हूँ that how you can download those PDFs. So जब आप O2IASAcademy app download करेंगे, this is the interface of the app. वहाँ पे आपको स्टोर सेक्शन के अंदर जाना है। स्टोर सेक्शन में आपको बेसिकली ये कोर्स मिलेगा, Anthropology Answer Writing UPSC Mains 2024 course. इस कोर्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। वहाँ पे आपको कंटेंट सेक्शन के अंदर जाना है। You will be opening the overview section. यहाँ से भी आप जो फ्री रिसोर्स है वो डाउनलोड करना चाहते हैं, बट कंटेंट सेक्शन के अंदर जाइएगा। कंटेंट सेक्शन में आपको फ्री रिसोर्स ये फोल्डर जो है वो मिल जाएगा। जो भी यहाँ पे पढ़ाया जाता है उसका जो PDF है that is freely available here, ठीक है। तो वहाँ पे आप जाके फ्री रिसोर्स सेक्शन के अंदर आप इस फाइल को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। And in addition to that यहाँ पे आपको जो वर्कशीट्स हैं वो भी प्रोवाइड की जाती हैं। और अगर आप हमारे साथ Answer Writing करना चाहते हैं तो आप इन वर्कशीट्स के अंदर दिए गए जो सवाल हैं उन सवालों को मुझे लिख के भेज सकते हैं। I will evaluate those questions and मैं उनका एवेल्युएटेड सोल्यूशन जो है वो भी आपको उसी के साथ भेज भेज दूंगा।
Discuss the role of marriage regulations in the traditional societies of India for strengthening the social solidarity. ठीक है, पहले बहुत सिंपल तरीके से, पिछले साल ही क्वेश्चन आया था ये, बहुत सिंपल तरीके से हमने Marriage Regulations बता दिए। ऑब्वियसली इंसिस्ट जो है वो हमने ऊपर डिस्कस कर चुके हैं हम ऑलरेडी, तो इंसिस्ट को मैंने इसके अंदर नहीं लिखा है। अगर इंसिस्ट को आप लिखना चाहते हो एज the prohibitive rule, तो आप लिख के एक आध जो है वो यहाँ से पर्सपेक्टिव या फिर दो पर्सपेक्टिव जो है लिख के उसका काम ख़त्म कर सकते हो। ठीक है, जो दो रूल्स रह गए हैं, इंसिस्ट का हो चुका था ऑलरेडी, जो दो रूल्स रह गए हैं मैंने उसके बारे में यहाँ पे लिखा है। The first is the preferential rule, parallel cousin marriage, जैसे हम बहुत सारी साउथ इंडियन कम्युनिटीज़ के अंदर देखते हैं, ठीक है, खास करके जो मुस्लिम साउथ इंडियन कम्युनिटीज़ है उनके अंदर देखा जाता है। ठीक है, then उसके बाद क्रॉस कज़न मैरिजेस जो कि काचिन्स के अंदर नॉर्थ ईस्ट में देखा जाता है, फ्रेटर्नल पोलीएंड्री, ठीक है, पोलीगैनी वगैरह कईयों के अंदर प्रेफर्ड होता है, जैसे टोडा ट्राइब के अंदर फ्रेटर्नल पोलीएंड्री प्रेफर किया जाता है, लेवरेट सोरोरेट, ठीक है। So these are the preferred rules. Then उसके बाद there are the prescriptive rules, ठीक है, जो कि आपको प्रिस्क्रिप्ट किया जाते हैं कि अगर प्रेफर्ड लड़की पसंद नहीं है तो यहाँ पे जो है वो लड़की देख लीजिए, अगला चॉइस ये है। तो यहाँ पे आती है बात एंडोगैमी की, कि आप जो है वो कास्ट ग्रुप कम्युनिटी के अंदर लड़की देखते हो। और फिर बात आती है एक्सोगैमी की, कि आप अपने गोत्रा क्लैन कास्ट के बाहर जो है वो लड़की देख सकते हो, ठीक है, गोत्रा के बाहर लड़की देखते हो। फिर एक्सोगैमी के अंदर देयर आर टू इंस्ट्रक्शंस कि आप लड़का या लड़की कहाँ पे देख सकते हो, ऊपर वाले में देखना या नीचे वाले में देखना है, ठीक है। अगर आपने ऊपर वाले में जो है वो आ, शादी करनी है then it is known as the hypergamy, अगर नीचे वाले में शादी करनी है तो हाइपोगैमी, ठीक है। This we have already done with examples, पिछली क्लास के अंदर, पिछले क्वेश्चंस के अंदर ये हम कर चुके हैं। अब सवाल के मुद्दे के ऊपर आते हैं कि किस तरह से ये Social Solidarity को स्ट्रेंथन करते हैं। So basically preferential rules like cross cousin marriage, Edmund Leach का इसके ऊपर काम है कि ये जो है वो एक अलायंस स्ट्रेंथन करते हैं सोसाइटी के बीच में, जिसकी वजह से बेसिकली जो फैमिलियल बॉन्ड्स की कंटिन्यूटी है वो बनी रहती है। सिमिलरली जब हम लेवरेट और सोरोरेट की बात करते हैं तो वहाँ पे भी बच्चे का जो है वो ध्यान अच्छे तरीके से रखा जाता है, अगर भाई के साथ शादी हो जाए या फिर बहन के साथ शादी हो जाए लड़का लड़की की, ठीक है। और जो एक प्रॉपर्टी है, अलायंस है फैमिलीज़ के बीच में, वो कंटिन्यूस रहता है, वो टूटता नहीं है, ठीक है। Similarly in the prescriptive rules, caste endogamy के चक्कर में एम एन श्रीनिवास का काम है, और एम एन श्रीनिवास कहते हैं कि कास्ट एंडोगैमी का एक कारण था जब कास्ट एंडोगैमी हिंदूज़ के अंदर बनाई गई, तो उसका कारण ये था कि वो बेसिकली बनाई इसलिए गई थी ताकि एक प्रॉपर अलायंस जो है वो बन सके, कास्ट के बीच में लोग एकजुट होके रह सकें, और इससे सोशल ऑर्डर जो है वो क्रिएट हुआ उस टाइम के ऊपर, ठीक है। फिर उसके बाद आपके पास गोत्रा एक्सोगैमी आई, इसके अंदर एम एन श्रीनिवास का काम भी है, लुई डमो का काम भी है, और दोनों का मानना ये है कि it creates a very nice and good social network that is beyond the immediate kinship groups. Village और इंटर विलेज जो कनेक्शंस हैं, जो नेटवर्क बनता है, वो गोत्रा एक्सोगैमी से बनता है, ठीक है। तो जो एक ब्रॉडर सोशल कोहीजन आप फोस्टर करते हो वो एक्सोगैमी से फोस्टर करते हो, intra village and inter village, खास करके जो इंटर विलेज आप करते हो फोस्टर।
और जो आपके पास किनशिप के बीच में और कास्ट ग्रुप के बीच में जो एक सोशल कोहीजन आप फोस्टर करते हो, that is with the help of the endogamy. ठीक है, फिर उसके बाद फ्रेटर्नल पोलीएंड्री, जैसे टोडा ट्राइब है उसके अंदर फ्रेटर्नल पोलीएंड्री जो है वो प्रेफर की जाती है। डब्ल्यू एच आर रिवर्स कहते हैं कि उसके अंदर इसलिए इसको प्रेफर किया जाता है ताकि जो Family प्रॉपर्टी है वो वैसे की वैसे मेंटेन रहे, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो है वो रह सके, जिसको हमने कल भी किया था। फिर उसके बाद हाइपरगैमी, इरावती कार्वे ने हाइपरगैमी के ऊपर काम किया। हाइपर और हाइपो के अंदर उनका दोनों के अंदर काम है। हाइपर के अंदर खास करके इरावती कार्वे कहती हैं that hypergamy it creates the upward social mobility of the family. देखो, अगर आप किसी एक Family को या फिर एक, आप किसी एक हाउस होल्ड यूनिट को कहोगे कि आप तो नीचे हो और नीचे ही रहोगे, ठीक है, तो इरावती कार्वे कहती हैं कि इससे Social Solidarity खराब हो जाती है। So what happened in the caste Hindu और दी, अ, जो पुरानी सोसाइटीज़ हैं उनके अंदर क्या हुआ, क्योंकि इरावती कार्वे का काम जो है वो, अ, उन्होंने महाभारत को बड़े अच्छे तरीके से स्टडी किया है from the perspective of caste and kinship. ठीक है, तो लिटरेरी वर्क भी बहुत, बहुत अच्छा है और एंथ्रोपोलॉजिकल वर्क भी बहुत बहुत अच्छा है। तो उनके अंदर वो कहती हैं कि बेसिकली ये कहा जाता है कि अगर आप अपवर्ड सोशल मोबिलिटी करना चाहते हो then obviously you can do it with the help of the hypergamy. और ऑब्वियसली हाइपरगैमी के अंदर आप जो है वो there is some kind of payments that are given to the prospective groom, groom और द prospective grooms Family. ठीक है, तो इस तरह से hypergamy it gives the chance in the society to people और टू दी, uh, ग्रुप कि वो जो है वो अपवर्ड सोशल मोबिलिटी जो है वो कर सके। Then उसके बाद जो है वो हाइपोगैमी। तो एंड्रे बेते का काम है marriage and family structures in India के ऊपर, और बेते जो है बेसिकली डिस्कस करते हैं that how the hypergamy it leads to the complex social negotiation and alliance building. जब पॉलिटिकल अलायंस और अलायंस बिल्डिंग की बात आती है तो इंडिया के अंदर आपके पास हाइपोगैमीज भी की जाती हैं। और एंड्रे बेते भी एंशिएंट इंडिया का एग्जाम्पल लेते हैं कि कैसे किंग्स जो हैं वो उन्होंने ट्राइबल डॉटर्स के साथ जो है वो मैरिज की थी। ठीक है, सॉरी, आ, आपके पास जो है वो, आ, जो, आ, सॉरी, ट्राइबल किंग्स ने जो है वो उनके साथ बाकियों के साथ जो है वो मैरिज की थी। ठीक है, तो आ, it creates a alliance building, hypogamy as well as hypergamy, क्योंकि आपके पास अलायंस दोनों तरह से होना चाहिए, it should be vertical as well as horizontal. ठीक है, तो आपके पास जो है वो हाइपरगैमी और hypogamy according to Andre, Andre Beteille जो है वो दोनों तरह से एक अलायंस फोर्ज करने के लिए it is important, hypo और हाइपरगैमी। देन उसके बाद strengthening of the social solidarity in the specific cases, ठीक है। इवन हाउस होल्ड जो है वो भी सोशल सॉलिडारिटी को बनाता है। जैसे आ, माथुर का काम है, पीआरजी माथुर का काम है खासीज के अंदर, और उन्होंने दिखाया कि किस तरह से मैट्रिलिनियल किनशिप बॉन्ड्स जो है वो खासीज के अंदर मैट्रीलोकल रेजिडेंस की वजह से बनते हैं। सिमिलरली पैट्रीलोकल रेजिडेंस के अंदर टी एन मदन का काम है, उन्होंने दिखाया कि कैसे जो है वो पैट्रियार्कल सोसाइटी और पैट्रियार्कल नॉर्म्स जो हैं वो अपने आप को प्रोपोगेट करते हैं कि आ, और पैट्रीलोकल रेजिडेंस की वजह से, ठीक है, और एक सोशल ऑर्डर जो है वो बनता है। You can और can not write these things, ठीक है, मर्जी है, अगर लिखना चाहते हो तो लिख दो, नहीं तो रहने दो। अब कई बार सोशल बॉन्ड्स ब्रेक भी हो जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कास्ट एंडोगैमी के चक्कर के अंदर समटाइम्स जो है वो it reinforces the caste divisions. M N Srinivas का बड़ा अच्छा आर्टिकल है जो कि छपा था ई पी डब्ल्यू के अंदर, इकोनॉमिक पॉलिटिकल वीकली के अंदर। तो वहाँ पे उन्होंने इस चीज़ के बारे में बताया कि कैसे caste endogamy, it is in the continuum of the first point, यहाँ से जो आया है कि कैसे ये पहले सोशल सॉलिडेरिटी दे रही थी, अब ये सोशल सॉलिडेरिटी को ख़राब कर रही है और आगे आने वाले ची आगे आने वाले टाइम में ये सोशल सॉलिडेरिटी को और ज़्यादा ख़राब करेगी इस तरह की मैरिजेस, ठीक है। तो अगर आप एंडोगैमी से एक्सोगैमी और लव मैरिजेस की तरफ बढ़ना चाहते हो, the society should do so, ठीक है। बट ट्रेडिशनलिस्ट जो है वो सोसाइटी के अंदर जो होते हैं वो बढ़ने नहीं देंगे, ठीक है। तो एम एन श्रीनिवास जो है उस चीज़ के ऊपर बात करते हैं। तो Srinivas noted that the strict adherence to the caste endogamy it perpetuates the social hierarchy, जो अगेन टेंशन क्रिएट करती है। देन उसके बाद opposition to the inter caste marriages, again violence conflict होता है। दीपांकर गुप्ता का लंबा चौड़ा काम है इस चीज़ के ऊपर, और इसी चीज़ के ऊपर दीपांकर गुप्ता ने काम स्टार्ट किया और he gave the concept of the muddled caste hierarchy और muddled caste system in India, ठीक है। मडल्ड कास्ट सिस्टम का मतलब ये होता है that it is not very simple as it was seen by Louis de Mo कि अगर आप क्षत्रिया के हो तो आप क्षत्रिया के किसी भी घर के अंदर शादी कर सकते हो, अगर आप वैश्या वर्ण से हो तो वैश्या में शादी कर सकते हो। तो अगर ऐसे शादी कर सकते थे और इतना बड़ा प्रोस्पेक्टिव पूल था आपके पास लड़कियों के सा, साथ शादी करने का, तो आपके पास जो है वो दीपांकर गुप्ता कहते हैं कि आप ये जो ऑनर किलिंग वगैरह है ये बहुत कम होती। But on the other hand होता क्या है कि यहाँ पे भी कास्ट हायरार्की होती है, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि अगर एक जगह के ऊपर ये कास्ट जो है वो इससे नीचे है तो दूसरी जगह के ऊपर भी ऐसा ही होगा, ये कास्ट ऊपर हो सकती है। कई बार ये जो वैश्य वर्ण की जाति है ये भी क्षत्रिय से कई बार ऊपर पहुंच जाती है। तो सिस्टम जो है वो it is very much muddled, ठीक है, जिसकी वजह से again due to the western education आपके पास जो है वो कईयों को इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता है, या फिर चीज़ें जो है वो और ज़्यादा कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आर्टिकल 14 के अंदर हमने देखा था कि एसएसपी साहब बाहर से आए और उनको पता ही नहीं चल रहा कि हो क्या रहा है, ठीक है। तो इकोनॉमिक एंड सोशल प्रेशर भी इनसे इंक्रीज़ होता है, खास करके जब आप अनुलोमा प्रतिलोमा मैरिज करते हो, जब आप अलायंस फोर्ज करने की बात करते हो और आप हाइपरगैमी हाइपोगैमी कर रहे होते हो, तो उसके अंदर डोरी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है और जिसकी वजह से again it creates conflict.
Students, I hope that you enjoyed the discussion. अगर आपका कोई भी डाउट होता है, कोई भी क्वेरी होती है regarding what we have just discussed in the previous year question, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी क्वेरी, अपना जो भी डिस्कशन है, जो भी डाउट है, वो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं and for sure I will revert back. Thank you.